Good morning six class बेटे, आज हम हमारा चैप्टर टू नंबर सिस्टम उसकी फ़र्स्ट एक्सरसाइज स्टार्ट कर रहे हैं। तो बेटे फेयर नोटबुक के ऊपर भी आपने चैप्टर चैप्टर का नेम एक्सरसाइज डेट और डे मेंशन करनी है। और जो फ़र्स्ट चैप्टर था बेटे, वो रिवीजन थी, उसके काफ़ी सारे सम मैंने आपको करवा दिए हैं। I hope आप सभी ने उन्हें अपनी अपनी रफ नोटबुक पर प्रैक्टिस कर लिया होगा। बेटे, मैं आपको उसकी आंसर की सेंड कर दूँगी तो आप उससे अपने अपने सम टैली कर लीजिएगा। फ़र्स्ट है राइट the numeral आपने इनको मैथ के अंदर लिखना है। आपको इंग्लिश में राइट किया हुआ है तो मैथ के अंदर आपने इसको बताना है कि ये नंबर कैसे लिखा जाएगा। टू थाउज़ेंड इलेवन देखिए टू थाउज़ेंड हंड्रेड वाला नंबर देखिए मिसिंग है हंड्रेड नहीं है। टू थाउज़ेंड हम जानते हैं कि इंडियन सिस्टम में टू के बाद थाउज़ेंड वाली टर्म के बाद क्या आता है? कोमा टू थाउज़ेंड देखिए हंड्रेड वाला नंबर नहीं है तो उसकी जगह पे आप क्या प्लेस करोगे? ज़ीरो उसके बाद आ गया इलेवन टू थाउज़ेंड इलेवन हम जानते हैं कि पहले ग्रुप के अंदर हमारे तीन नंबर होते हैं वंस टेंस और हंड्रेड तो हंड्रेड वाली जगह पे क्या प्लेस हो जाएगा? ज़ीरो नेक्स्ट है देखिए seven crore sixty thousand fifty five seven crore sixty thousand fifty five देखिए हम ऊपर लिख लेते हैं वंस टेंस हंड्रेड कॉमा लगा दिया। Thousand and ten thousand comma lakh ten lakh comma फिर करोड़। करोड़ में हमारे पास सिर्फ़ एक ही डिजिट है सेवन तो सेवन कोमा लगा दिया। लैख वाला अंक हमें नहीं दे रखा। देखिए यहाँ पे लैख वाले डिजिट नहीं दिए तो उसकी जगह पे आप क्या प्लेस करोगे? ज़ीरो, दो ज़ीरो लगाओगे क्योंकि टू डिजिट है। Sixty thousand six zero fifty five देखिए यहाँ पे भी हंड्रेड वाला नंबर नहीं है तो जगह, इसकी जगह पे ज़ीरो प्लेस करोगे, फिर है fifty five. Seven crore sixty thousand fifty five. तो इस तरीके से बेटे इसके जो सारे सम है, वो आप अपनी अपनी फेयर नोटबुक पर सारे कंप्लीट करोगे। बेटे सारे ही करोगे, कोई छोड़ना नहीं है। नेक्स्ट है insert comma and write the name. Comma put करना है इंडियन सिस्टम के अंदर, फिर उसका नेम लिखना है इंग्लिश के अंदर। तो देखिए सबसे पहले इंडियन सिस्टम में थ्री डिजिट के बाद कोमा आता है। थ्री डिजिट कोमा, फिर टू, फिर कोमा, फिर टू डिजिट, फिर कोमा। तो इसको हम रीड करेंगे ones tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore. तो हमारे पास कितने करोड़ हो गए? Eight crore. Eight crore seventy five thousand. देखिए सॉरी बेटे, seventy five lakh, eight crore seventy five lakh, seventy five lakh ninety five thousand seven hundred sixty two. दोबारा देखिए, eight crore seventy five lakh ninety five thousand seven hundred sixty two. तो इसके भी सारे सम बेटे आप खुद ट्राई करोगे। नेक्स्ट है insert comma and write the name according to international system. International system में क्या होता है, हर थ्री डिजिट के बाद कोमा आता है। देखिए थ्री डिजिट फिर कोमा, फिर थ्री डिजिट फिर कोमा।
तो पहला जो ग्रुप होता है ये होता है वंस, दूसरा होता है थाउजेंड और तीसरा ग्रुप होता है हमारा मिलियन। तो ये क्या है? सेवन एट, तो क्या बन गया? सेवेंटी एट मिलियन। क्या बन गया? Seventy eight million. उसके बाद है nine two one, nine two one को हम क्या रीड करेंगे? Nine hundred twenty one. Nine two one को हम क्या रीड करेंगे? नाइन हंड्रेड ट्वेंटी वन। और ये ग्रुप कौन सा है? थाउजेंड। तो उसके बाद ये क्या है? नाइन्टी टू, हंड्रेड वाला नंबर नहीं है तो सीधा इसको क्या बोलेंगे? Ninety two. देखिए seventy eight million nine hundred twenty one thousand ninety two. Next देखिए nine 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 eight five one zero two, three digit comma, फिर थ्री डिजिट, फिर टू डिजिट। तो ये क्या है? Ninety nine, ninety nine million nine hundred eighty five thousand, nine hundred eighty five thousand one hundred two. इस तरीके से आप बेटे इसके सारे सम कंप्लीट करोगे। नेक्स्ट है बेटे सम नंबर फोर, इसको भी आपने वर्ड्स इन इंग्लिश के अंदर राइट करना है। तो इंडियन सिस्टम में दिए है, ये इस सम के जैसे ही आप खुद करोगे। उसके बाद है sum number five, तो राइट the corresponding numeral. आपने इनकी मल्टीप्लाई करनी है और इनका प्लस करना है, मतलब आपने इनका नंबर बताना है कौन सा नंबर है। तो देखिए three into ten thousand thirty thousand, five into thousand five thousand, one into hundred hundred, two into ten, देखिए कितना आ गया, जीरो आ गई, और नाइन वन ज़ा नाइन। आप इन सबको क्या कर दोगे, प्लस कर दोगे। उसके बाद है sum number six, find the difference between the place value of two six. तो देखिए बेटे दो सिक्स हैं, इन दोनों की आप प्लेस वैल्यू निकालोगे तो बाद में इन दोनों का क्या करोगे, माइनस, डिफरेंस का मतलब होता है माइनस। सेवन है find the difference between the place value and face value of nine. Nine की प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू, देखिए नाइन की प्लेस वैल्यू ये रहा नाइन, नाइन के पीछे कितने डिजिट हैं, सेवन, तो आप कितनी जीरो प्लेस करोगे, सेवन जीरो। और फेस वैल्यू क्या होता है, वो नंबर ही होता है बेटे। जैसे नाइन की फेस वैल्यू नाइन ही है, बाद में आप इनका क्या करोगे, माइनस कर दोगे डिफरेंस। तो इस तरीके से बेटे आपने सेवन तक सम है वो आपने फेयर नोटबुक पर अच्छे से कंप्लीट कर लेने हैं। Thank you student.